Hello friends, welcome all to my channel. This is your tutor Harry. So friends, आज फिर से बहुत ही इंटरेस्टिंग एंड शॉर्ट वीडियो आपके लिए लेकर आई हूँ, जिसमें हम कवर करेंगे trigonometry का टॉपिक। आपको टाइटल देख के बहुत ही हैरानी हो रही होगी, trigonometry अपने आप में बहुत मुश्किल टॉपिक है, तो ये आपकी उंगलियों पर सिर्फ एक फॉर्मूले के साथ कैसे हो सकता है। सो फ्रेंड्स, वही चमत्कार आज मैं करने आई हूँ। सो फ्रेंड्स, जिसने इस वीडियो को देखा वो ही आगे सारे वीडियोस के कॉन्सेप्ट्स को समझ सकता है। तो this is the basic video जिसके अंदर आपको एक Formula बताया जाएगा जिससे आपको trigonometry में कभी भी कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली। तो friends, without wasting much of the time, let's get started with the video. So friends, trigonometry आपकी उंगलियों पर सिर्फ एक Formula के साथ। तो आइए वो Formula देखते हैं कौन सा है जिससे पूरी trigonometry आपकी उंगलियों पर हो सकती है। मैं यहाँ पर कुछ लिख रही हूँ, बस वही आपका Formula होगा और उस फॉर्मूले के रिगार्डिंग ही आज हम डिस्कशन करेंगे। देखिए, मैं बड़ा बड़ा लिख देती हूँ ताकि आपको इजीली समझ में आ जाए। सो फ्रेंड्स, देखिए मैंने क्या लिखा, P B P H H B। अब बहुत से स्टूडेंट सोच रहे होंगे ये क्या है, P B P H H B, याद तो इसे भी करना पड़ेगा। हाँ जी, इसे याद करना पड़ेगा, लेकिन बहुत ही आसान वे में मैं आपको बोल के बताती हूँ। बस वो कुछ वर्ड्स आपको अपने माइंड में रखने हैं, दो तीन बार बोलेंगे आपको इजिली वो ग्रैब हो जाएँगे। तो देखिए मैं बोल रही हूँ, इस पी से क्या है, पंडित, इस बी से बद्री, इस पी से प्रसाद, इस एच से हर, इस एच से हर एंड इस बी से भोले। आपको सिर्फ याद क्या करना है, पंडित बद्री प्रसाद हर हर भोले। अब आप भोले जी पे छोड़ दीजिए क्योंकि वही आपकी trigonometry को सॉल्व करने वाले हैं। कैसे, तो वो भी मैं आपको नेक्स्ट स्लाइड में क्लियर कर दूँगी। सिर्फ आपको लर्न क्या करना है, मेरे साथ बोलिए, पंडित बद्री प्रसाद हर हर भोले। फिर से बोलिए, पंडित बद्री प्रसाद हर हर भोले। तो आइए अब हम नेक्स्ट स्लाइड की तरफ मूव करते हैं और देखते हैं कि भोले जी हमारी कैसे मदद करने वाले हैं। देखिए इस स्लाइड में मैंने क्या किया है, जो मैंने Formula आपको बताया था दैट इज पंडित बद्री प्रसाद हर हर भोले। आपने इसे एज इट इज लिखा P B P H H B।
उसके बाद आपके पास सिक्स trigonometricratios होती हैं जो आपको लर्न करनी होती हैं, जो कि है sine theta, cos theta, tan theta, cot theta, sec theta and cosecant theta. जो ये सिक्स trigonometricratios हैं ये आपने इसी ऑर्डर में लर्न करनी है जिस ऑर्डर में मैं बोल रही हूँ। आपने उस ऑर्डर को जरा भी चेंज नहीं करना है, अदरवाइज आप trigonometry में सब गलत करेंगे। तो यही Formula है और यही इसका ट्रिक है जिससे trigonometry आपकी उंगलियों पर हो सकती है। एक तो आपको ये Formula लर्न करना है जो कि है पंडित बद्री प्रसाद हर हर भोले। उसके बाद आपको सिक्स trigonometricratios को लर्न करना है किस वे में, लाइक दिस, जैसे मैं बोल रही हूँ उसी वे में आपको लर्न करना है। आपके पास अगर कोई कॉपी पेंसिल है तो उसको लिख लीजिए किस वे में आपको लर्न करना है। आप इसे कुछ टाइम बोलेंगे तो आपको ऑटोमेटिकली याद हो जाएगा। देखिए, sine theta, then cos theta, tan theta, cot theta, sec theta, cosecant theta. ध्यान से देखिए, मैंने एरो भी मार्क किया है और मैं किधर से स्टार्ट होकर किधर को जा रही हूं वो भी ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले मैंने पेन से मार्क किया sine theta, then cos theta, then tan theta, उसके बाद cot theta, then sec theta and at last cosecant theta. तो ये आपकी trigonometry को सॉल्व करने का रामबाण तरीका है। वो कैसे? साइन थीटा की वैल्यू आपको कहां से मिलने वाली है? पी ओवर एच से। तो आप यहां साइन थीटा के आगे लिख दीजिए पी ओवर एच। उसके बाद मैंने क्या बताया था, साइन के बाद आपको क्या बोलना है, कॉस थीटा। तो इसी तरीके मैंने कॉस थीटा की वैल्यू क्या कैलकुलेट की, बी ओवर एच। तो हम लिखेंगे यहाँ बी ओवर एच। उसके बाद टेन थीटा जिसकी वैल्यू है पी ओवर बी। उसके बाद कॉट थीटा, कॉट थीटा देखिए यहाँ है, कॉट थीटा की वैल्यू, कॉट थीटा की वैल्यू कैसे उठानी है, अब इसे ध्यान से सुनिएगा। अगर आपने टेन थीटा की वैल्यू ऊपर से उठाई थी पी ओवर बी करके, कॉट थीटा उसके पैरों में है, किसके, टेन के पैरों में है, इट मीन्स इसका उल्टा होगा। उल्टा क्या होगा, बी ओवर पी। तो कॉट थीटा की वैल्यू आपके पास आई बी ओवर पी। उसके बाद बात करते हैं सेक थीटा की। सेक थीटा कॉस थीटा के पैरों में है, इट मीन्स इसकी वैल्यू भी नीचे से लेंगे, H over B. Sec theta की वैल्यू आपके पास आ गई एच ओवर बी। उसके बाद लास्ट है हमारा कॉसिकेंट थीटा। कॉसिकेंट थीटा भी पैरों में है, किसके, साइन थीटा के। तो इसकी वैल्यू भी कहां से लेंगे, नीचे से लेंगे, जो कि है एच ओवर पी। ओके, अब Formula याद करने का ट्रिक है पंडित बद्री प्रसाद हर हर भोले। अब इसे हम trigonometry के साथ कैसे रिलेट करेंगे, P over H, B over H, P over B, इन सब का मतलब क्या है। तो आइए इसका मतलब क्लियर कर लेते हैं। पी का मतलब होता है perpendicular. P is use for perpendicular.
and H is used for hypotenuse and here B used for base. बाकी सब में जहां पर भी P, B, H आएगा उनका मतलब यही होता है, परपेंडिकुलर, हाइपोटेनस एंड बेस। जहां पर P है वहां परपेंडिकुलर होगा, जहां H है वहां हाइपोटेनस होगा, जहां B है वहां बेस होगा। लेकिन अब मुझे ये पता कैसे चलेगा कौन सा परपेंडिकुलर है, कौन सा हाइपोटेनस है और कौन सा बेस है? आपको इजी वे में बताती हूँ। trigonometry हमेशा राइट एंगल ट्रायंगल पर रिलाई करती है। राइट एंगल ट्रायंगल का मतलब है जिसमें एक एंगल 90 डिग्री का होता है उसको हम राइट एंगल ट्रायंगल बोलते हैं, like this right angle triangle. तो यहाँ पे जो सबसे नीचे वाली लाइन है ये आपकी बेस शो करेगी, जिसे आप शॉर्ट फॉर्म में बी भी बोलेंगे। उसके बाद जो ये आपकी बिल्कुल स्ट्रेट लाइन है जिसके ऊपर 90 डिग्री का एंगल बना हुआ है, इसे आप बोलेंगे परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर, और इसके लिए आपकी शॉर्ट फॉर्म होगी P। और जो ये लाइन बची है this one is your hypotenuse. Hypotenuse के लिए आप वैल्यू यूज करेंगे H। तो आपकी trigonometry ऑटोमेटिकली सॉल्व होने वाली है। अगर आपको इतना कॉन्सेप्ट इजी वे में क्लियर हो गया है तो आई थिंक trigonometry में आप कभी भी मार नहीं खाएंगे। तो हम trigonometry के क्वेश्चंस की तरफ मूव करेंगे जो कि नेक्स्ट वीडियो में आएंगे, और उन क्वेश्चंस के अंदर मैं इसी फॉर्मूले को इसी वे में trigonometricratios लेके सॉल्व करूंगी। अगर आप नेक्स्ट वीडियो की तरफ मूव करने वाले हैं तो प्लीज इस वीडियो को बहुत ध्यान से समझिएगा, तो ही नेक्स्ट वीडियोस के सभी क्वेश्चंस आपको ऑटोमेटिकली क्लियर होते जाएंगे, आप खुद ही उनके आंसर्स मुझे बताएंगे। So friends, we will meet you in the next upcoming video. Till then take care, bye bye.